हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग जो है अच्छे होंगे। तो मैं देवव्रत राय पश्चिम बंगाल से। दोस्तों आज का वीडियो जो है binance का स्ट्रेटजी ट्रेडिंग के ऊपर है। मैं लगभग 20 से 25 दिनों से स्ट्रेटजी ट्रेडिंग को इस्तेमाल कर रहा हूँ, यूज़ कर रहा हूँ और देख रहा था और मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इम्प्रेस किया। हालांकि बहुत ज़्यादा कुछ रिटर्न तो हुआ नहीं, मतलब इनकम तो हुआ नहीं क्योंकि मार्केट ही जो है इतना ज़्यादा ख़राब है। लेकिन इस ख़राब मार्केट पे तो स्ट्रेटजी ट्रेडिंग को अप्लाई करके कैसे हम फ्यूचर में अच्छा इनकम, अच्छा ग्रोथ ले सकते हैं, इसके ऊपर है जो है आज का वीडियो है। तो दोस्तों स्ट्रेटजी ट्रेडिंग में हम लोग जो है यहाँ पे आप देख सकते हो जो डैशबोर्ड पे स्ट्रेटजी ट्रेडिंग बोल के एक ऑप्शन है, यहाँ पे हम लोग जो है क्लिक करेंगे और ये पेज जो है ओपन होगा। यहाँ पे मैं जो कर रहा हूँ, यहाँ पे काफ़ी देख सकते हो ऊपर में जो है स्पॉट ग्रिड है एंड फ्यूचर ग्रिड है। तो हम लोग जो है फ्यूचर को इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि ये मैक्सिमम रिस्की हो जाता है। हम जो है स्पॉट को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे लेफ्ट साइड पे ऊपर में कॉर्नर में स्पॉट पे आप क्लिक करेंगे। तो कैसे ग्रिड बनाते हैं वो तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन मेरा रिजल्ट मैं आप लोगों के साथ थोड़ा बहुत ओवरव्यू में दूंगा, ठीक है। तो ये हो गया। यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक ऑटो एक मैनुअल। जब मैं बाद में करूँगा तो आपको दिखाऊंगा। मैं अभी ऑटो में चला रहा हूँ अपना। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ऑटो एंड मैनुअल का ऑप्शन है और मैं स्पॉट ग्रिड पे आ चुका हूँ। और यहाँ पे मेरा बैलेंस आप देख सकते हो $2330 अभी भी पड़ा हुआ है। और ये लगभग यहाँ पे मैं अगर आपको दिखाऊंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 22 दिन हुआ है, मतलब 22 डेज़ से मेरा जो है ये auto trading जो है ऑलमोस्ट चल रहा है, ठीक। यहाँ पे आपको दिखाऊंगा जो रनिंग यहाँ पे लिखा हुआ है, रनिंग में क्या चल रहा है। देखिए मेरा इन्वेस्टमेंट है लेफ्ट साइड में दिखा रहा है $3787 जो है मेरा यहाँ पे टोटल इन्वेस्टमेंट है। और यहाँ पे करंट जो BTC का प्राइस है $20,000 समथिंग चल रहा है। वीडियो को वॉच कीजिएगा, पूरा देखिएगा। मैं कुछ दिनों से एनालाइज कर रहा था, तो अगर पूरा नहीं देखेंगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा आपको, अगर इसके बारे में आप नहीं जानते होंगे तो। यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल प्रॉफिट, मैं लेफ्ट साइड से आ रहा हूँ, टोटल प्रॉफिट जो है $26 दे रहा है तो अभी तक है। आपको लग सकता है कि भाई यहाँ पे लगभग लगभग $4000 के आसपास मैं ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट कर चुका और प्रॉफिट इतना कम, हालांकि मार्केट ही इतना ख़राब है, लॉस में तो फ़िलहाल नहीं हूँ, ठीक है। तो ये जो भी है लेकिन प्रॉफिट में ही है। तो यहाँ पे ग्रीड प्रॉफिट मेरे को दिया था यहाँ पे $98 और काफ़ी जो ट्रेडिंग यहाँ पे ऑटोमेटिक ट्रेडिंग चलता है तो यहाँ पे प्रॉफिट भी होता है, लॉस भी होता है। अल्टीमेटली जो टोटल प्रॉफिट है यहाँ पे $26.82 है, ठीक है। और आप देख सकते हो नीचे जो मैंने यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ जो है काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है कि आप कौन सा कॉइन सिलेक्ट करते हो। जब मैं नया नया क्रिप्टो करेंसी में आया था तब तो 1-2 साल लगे मुझे ये सब समझने में, लेकिन 2017-18 में मार्केट जो बहुत ज़्यादा ख़राब गया उस टाइम पे मैंने कुछ परचेजिंग किया था कुछ अच्छा कॉइन्स। तो और जब इस बार पीक टाइम आया था बिटकॉइन का, तब काफ़ी अच्छा मैंने जो है इनकम जो दोस्तों है किया था। और यहाँ पे एक चीज़ जो सबको समझ में आता है कि मार्केट जब ख़राब जाता है तभी जो है इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, लेकिन सभी कॉइन में नहीं, सभी कॉइन अपना ऑल टाइम हाई को नहीं टच करते हैं। तो यहाँ पे अगर स्ट्रेटेजी ट्रेडिंग में आप करते हो तो यहाँ पे बेस्ट कॉइन आप सिलेक्ट करना, मेरे हिसाब से बिटकॉइन, ठीक है। बिटकॉइन को ही आपको जो है सिलेक्ट करना चाहिए, क्योंकि अगर आपको पता है कि बिटकॉइन ऑलमोस्ट $70,000 से नीचे आके अभी $20,000 पे ट्रेड कर रहा है। हम लोग जो लोग भी क्रिप्टो करेंसी में काम करते हैं उन सभी को आइडिया है कि भाई कोई कॉइन अपना ऑल टाइम हाई को टच करे या ना करे, लेकिन बिटकॉइन जो है 100% करेगा, चाहे वो 2024 में करे या 25 में। तो यहाँ पे हम लोग जो है अभी जो है बियर मार्केट पे है, अभी कोई भी अच्छे करेंसी के ऊपर जो है ट्रेड करे या उसको अभी सेविंग्स करे या थोड़ा थोड़ा महीने में उसको जमाए, तो जिस तरीके से भी हो सकता है। तो मेरे हिसाब से बिटकॉइन बेस्ट था। यहाँ पे देखिए 16,000 से 25,000 का मैंने रेंज दिया है। That means क्या, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मार्केट में काफ़ी सारे लोग हैं जो एनालाइज कर रहे हैं कि भाई बिटकॉइन जो है और भी डाउन जा सकता है, लगभग 12, 13, 14 हज़ार। तो इसलिए मैंने 16,000 जो है यहाँ पे टारगेट रखा और 25,000 के बीच में ही जो है ये मेरा ट्रेड लेगा। इसमें प्लस पॉइंट अच्छा है कि देखिए अगर बिटकॉइन अगर मार्केट और भी डाउन जाता है तो 16,000 तक जब ये जाएगा, अगर जाता है तो अच्छा चीज़ ये है कि मेरे पास बिटकॉइन तो रहेगा, ठीक है। तो क्योंकि ये spot trading है तो यहाँ पे मेरे पास बिटकॉइन रहेगा। अगर ऊपर जाता है तो ऊपर की बात ही नहीं कर रहा हूँ, तो प्रॉफिट ही प्रॉफिट है। लेकिन नीचे भी जाता है तो मुझे चीप एंड बेस्ट प्राइस में जो है बिटकॉइन मिलेगा, ये अच्छी बात है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 150 ग्रीड मैंने सिलेक्ट किया। यहाँ पे मैं बताऊँगा ग्रीड मतलब क्या, ट्रेडिंग आप मान सकते हो कितना बार, तो इसको ग्रीड कहा जाता है। और टोटल जो मैचिंग ट्रेड जो हुआ है, जो मेरे अकाउंट में, इस अकाउंट में $3,787 जो मेरा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट, यहाँ पे टोटल जो ट्रेड अभी 22 दिनों में हुआ है वो है 1186, मतलब 1186 बार जो है इसने जो है बाइंग सेलिंग किया है, चाहे प्रॉफिट किया चाहे लॉस में किया, लेकिन वो ट्रेड लिया है, ठीक है। और टोटल आप देख सकते हो कि टाइमिंग क्रिएशन जो मैंने इतना तारीख को किया और 22 दिन चल रहा है। तो यहाँ पे मैं वर्किंग में जाऊँगा, यहाँ पे आपको कुछ और भी डिटेल्स दिखाऊंगा मैं। तो यहाँ पे वर्किंग में आपको मैं अगर दिखाऊंगा तो यहाँ पे देखिए वर्किंग। तो अभी एक चीज़ आप यहाँ पे देखिएगा, मैं स्पॉट में भी जाके आपको दिखाऊंगा। देखिए ये ऊपर में टोटल प्रॉफिट दिखा रहा है $26, ग्रीड प्रॉफिट $98 जो है मुझे प्रॉफिट हुआ था, अनरिलीज PNL ये लॉस हुआ था, टोटल इन्वेस्टमेंट सेम थिंग यहाँ पे दिखा रहा है। यहाँ पे तीन ऑप्शन है, working, complete and grid details. तो एक एक करके आते हैं। तो यहाँ पे बिटकॉइन का प्राइस अभी चल रहा है 20,022 या $23, ये जो आप रनिंग देख रहे हो तो ये है अभी करंट चल रहा है 20,026 डॉलर समथिंग चल रहा है। तो आप नीचे देखो 19,960 डॉलर जब ये जाएगा, ठीक है, 19,960 डॉलर ये जाएगा तो ऑटोमेटिकली ये बाइंग कर लेगा। बाइंग का बीड आप देख रहे हो लेफ्ट साइड पे, यहाँ पे सारा का सारा बाइंग का बीड ऑलरेडी लगा हुआ है। और राइट साइड में आप रेड कलर में देख सकते हो ये सेल का बीड लगा हुआ है। तो यहाँ पे बाइंग का बीड जो है 67 बाइंग का बीड लगा हुआ है और 83 सेलिंग का बीड लगा हुआ है। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे ऐसे करके, ठीक है। करंट बैलेंस जो है यहाँ पे इतना दिखा रहा है और कंप्लीट मेरा टोटल जो अभी 22 दिनों में कंप्लीट क्या हुआ है वो आप देख सकते हो यहाँ पे। देखिए 24th matching trading, मतलब 24 आवर में जो है मैचिंग ट्रेडिंग जो है मेरा यहाँ पे ट्रेड हुआ है 40, मतलब 40 बार ट्रेड हुआ है। टोटल मैच मतलब टोटल मैच ट्रेड हुआ है अभी तक 22 दिनों में 1186 बार, ठीक है। और एवरेज डेली मैचिंग ट्रेड 51, मतलब एवरेज अगर मैं कैलकुलेट करूँ यहाँ पे तो एवरेज यहाँ पे 51 बार जो है लगभग लगभग ट्रेड होता है, ठीक है, 51 बार, ठीक है। और यहाँ पे मैं नीचे अगर आपको मैं स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि भाई साहब जो है काफ़ी ज़्यादा ट्रेड यहाँ पे माइनस प्लस हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हो छोटा छोटा, ये आप देख सकते हो ना कि छोटा छोटा 0.007 USDT, 0.0074 USDT, तो 0.01 इस तरीके से काफ़ी नीचे तक आप जाएंगे, क्योंकि भाई 1100 बार हुआ है तो कम नहीं है, नीचे बहुत ज़्यादा डिटेल्स है। अभी मैं दिखाऊंगा ग्रिड डिटेल्स में, ये मेरा जो ग्रिड डिटेल्स मैंने डाला है यहाँ पे फिर से अगेन एक ही चीज़ दिखाएगा कि आप, मैंने दिया था यहाँ पे ग्रिड 150 का, ठीक है। और यहाँ पे देखिए क्वांटिटी पार ऑर्डर जो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया था ना दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो 0.00129 BTC। अगर ये 0.00129 डॉलर को अगर BTC को अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे $25 के आसपास होता है। मतलब मेरा हर एक ट्रेड, ये जो डेली मैंने आपको बताया 50 ट्रेड ले रहा है, तो हर एक ट्रेड जो है लगभग लगभग मेरे हिसाब से $25 का हर एक ट्रेड लेता है। और यहाँ पे देखिए प्रॉफिट ग्रिड बता रहा है। ये प्रॉफिट ग्रिड क्या है, जो मेरा कोई एक ट्रेड लग रहा है मान के चलो $25 का, ठीक है, और उसमें से जो ये मेरा प्रॉफिट निकाल के दे रहा है, बहुत छोटा छोटा प्रॉफिट निकाल के देता है। अगर प्रॉफिट होता है तो 0.04%, that means $25 का 0.04% मतलब हुआ 0.1 डॉलर समथिंग, 0.1 डॉलर समथिंग। तो बस इतना ही है कि अगर पूरा दिन में कुछ होता है तो मतलब थोड़ा मोड़ा जो है आपको प्रॉफिट यहाँ पे निकाल के देता है। और यहाँ पे लॉस का इसीलिए एक अच्छा चीज़ ये है कि अगर आप करना ही चाहते हो तो इसमें बिटकॉइन या इथेरियम आप कर सकते हो, ताकि ख़राब मार्केट पे आपको अच्छा प्राइस में आपको आप एक्यूमुलेट कर पाओ, ठीक है। और आपके पास स्पॉट है तो ये यहाँ पे आपके पास ही रहेगा। और यहाँ पे मूड मैंने दिया था यहाँ पे ऑटोमेटिक, ठीक है। और यहाँ पे टोटल इन्वेस्टमेंट सेम थिंग दिखा रहा है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं किस तरीके से हम लोग जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्ट्रेटेजी ट्रेडिंग तो सबसे ऊपर ही आ जाता है, मैं मोबाइल से कर रहा हूँ। यहाँ पे आप क्लिक करो और उसके बाद यहाँ पे देखिए स्पॉट ग्रिड है एंड फ्यूचर। जैसे हमने जो है स्पॉट पे ही किया था तो मैं आपको भी सजेस्ट करूँगा स्पॉट में ही करो। तो लेफ्ट साइड पे स्पॉट है, उस पर आप क्लिक करो, ठीक है। और वहाँ पे BTC BUSD लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आप सिलेक्ट करो एक बार कौन सा कॉइन में आप करना चाहते हो। मैं सिलेक्ट करता हूँ BTC मैंने सिलेक्ट किया तो यहाँ पे देख सकते हो आ गया BTC USDT। तो यहाँ पे दो ऑप्शन है ऊपर में, जैसे कि आप देख सकते हो, एक है ऑटो एक मैनुअल। तो सबसे पहले ऑटो को समझते हैं। यहाँ पे टाइम पीरियड 7, 30, 180 डेज़ दिया गया है, कोई भी आप सिलेक्ट कर सकते हो, 30 डेज़ रख सकते हो आप। और यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली आपको दिखाएगा कौन से जगह से जो है ट्रेड लेगा। अभी देखिए लो प्राइस जो दिया गया है $17,217 तक जो है, $17,217 से लेके 22,800 समथिंग जो है डॉलर पे ये बीच में जो है ट्रेड करेगा। और ये ग्रीड जो है ऑटोमेटिकली सिलेक्ट किया हुआ है 38 बार। जितना कम आप ग्रीड डालेंगे प्रॉफिट उतना ही ज़्यादा होगा, ट्रेडिंग कम होगा, ठीक है। तो आप इसको जब करेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि मेरा ग्रीड आपने देखा कि 150 है, तो उस हिसाब से मेरा प्रॉफिट कितना आ रहा था 0.04%, ठीक है। और यहाँ पे 38 ग्रीड डाला है तो that's why कि यहाँ पे कम ट्रेड होगा लेकिन प्रॉफिट आपको ज़्यादा होगा। तो आपके हिसाब से आप कर सकते हो यहाँ पे 0.45 से लेके 0.66 तक, ठीक है। तो नीचे यहाँ पे देख सकते हो कि भाई यहाँ पे अवेलेबल USDT जो है मेरे पास दिखा रहा है समथिंग $2,300 के आसपास। तो यहाँ पे मिनिमम जो आपका यहाँ पे दिखा रहा है ना $474 मिनिमम यहाँ पे दिखाएगा। ऑटोमेटिक में आप जाएंगे तो इतना ही दिखाएगा आपको $474 के समथिंग। अगर आप ग्रीड को कम करेंगे तो और भी ज़्यादा आपको दिखाएगा, ग्रीड को बढ़ाएंगे तो इस तरीके से आप देखना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आप $200 डालेंगे तो शायद लेगा नहीं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ऑटोमेटिकली कैलकुलेशन करके दिखा रहा है कि $474 जो है आपको मिनिमम इन्वेस्टमेंट करना है। तो यहाँ पे 500 डालेंगे तो ले लेगा। देखा आपने $500 तो आपने ले लिया। वहाँ से आप इसको बढ़ा भी सकते हो आपके बैलेंस के अकॉर्डिंग, तो जो भी हो। तो और नीचे आप क्लिक करो, क्योंकि मेरा ऑलरेडी एक चल रहा है तो शायद ये लेगा नहीं, ठीक है, क्योंकि BTC और USDT के ऊपर ही मेरा चल रहा है, तो शायद मैं भी ना ले, ये मुझे पता नहीं है ऑलरेडी, क्योंकि एक चल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्रिएट करो तो क्रिएट हो जाएगा। दूसरी चीज़ मैंने किया था मैनुअल, ठीक है। तो मैनुअल पे आप जाओ तो यहाँ पे दो ऑप्शन है, तो आप पहला वाला ऑप्शन ही रख सकते हो। तो यहाँ पे जैसे मैंने दिया था भाई 16,000, आप यहाँ पे और भी कम कर सकते हो, 15,000 देख सकते हो। और यहाँ पे आप 21,000 या 22,000 या आप 23,000 भी देख सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। यहाँ पे ग्रीड देख सकते हो, ग्रीड जब आप सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, यहाँ पे मान के चलो यहाँ पे ऑटोमेटिक दिया ही गया है कि 2 से मिनिमम 150, तो यहाँ पे अगर आप 50 देंगे तो यहाँ पे आप नीचे ऑटोमेटिकली आ गए, देख सकते हो आप $670 मिनिमम इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर 25 देते हो तो $344 इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। अगर यहाँ पे 10 देते हो तो $149 जो है आपको मिनिमम इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो उस हिसाब से आप देख लीजिएगा कितना आपका सूटेबल अमाउंट हो जो कि आपको लॉन्ग टर्म तक आप यहाँ पे रख सकते हो। यहाँ पे मैं अगर 100 कर देता हूँ तो देखिए परसेंटेज जो है घट गया, ठीक है, परसेंटेज जो है घट गया 0.14 कम आपको इनकम आएगा, लेकिन इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो आप अपना अकॉर्डिंग मान के चलो कि आप अकॉर्डिंग 75 या 50 या जो भी, ठीक है, आपका सूटेबल अमाउंट से मैच करे तो उतना ही आप दो। 30 मैंने दे दिया तो यहाँ पे मिनिमम $409 का यहाँ पे आ रहा है। तो आप $409 दे सकते हो या $450 दो। $409 के ऊपर आप कितना भी दोगे तो वो ले लेगा, ठीक है। और उसके बाद सिर्फ आपको क्रिएट करना है और कुछ नहीं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से जो है आपको, अगर यहाँ पे आपने क्रिएट कर दिया ना, तो यहाँ पे मैं अगर इसको बैक करूँगा तो मैं यहाँ पे BTC search कर लेता हूँ, BTC USDT मैं सर्च कर लेता हूँ, यहाँ पे BTC USDT मैं सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पे बाई में मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए ऑटोमेटिकली सारा का सारा ट्रेड देखिए अब लगा हुआ है ऑलरेडी, ठीक है, सारा का सारा ट्रेड ऑलरेडी लगा हुआ है। तो कौन सा प्राइस में बाय करेगा, कौन सा कॉइन में, कौन सा प्राइस में सेल करेगा, तो सारा का सारा यहाँ पे है। अभी आप देख सकते हो BTC का प्राइस कितना है सर, अभी आप देख सकते हो $20,080 समथिंग चल रहा है। तो यहाँ पे देखिए BTC bye करेगा कब, $20,020 पे जब भी ये आएगा तो वो बाय कर लेगा। अभी सेल करेगा किस टाइम पे, $20,140 पे जब ये आएगा तो ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही फैंटास्टिक है, क्योंकि ये टोटली ऑटोमेटिक है, आपको कुछ नहीं करना है। आपको इसे लगा के अगर आपके पास एक्स्ट्रा मनी है तो आप कर सकते हो, अच्छे कॉइन के ऊपर आप कर सकते हो, ताकि फ्यूचर में डाउन भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो बस दोस्तों वीडियो तो इतना ही है, थोड़ा बहुत मैं एनालाइज करके इसको किया हूँ। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक दबा के सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, और आगे भी इस तरीके से मैं वीडियो बनाता रहूँगा आप लोगों के लिए, जहाँ पे हमारा कम्युनिटी को प्रॉफिट हो। तो बस दोस्तों वीडियो को एंड करते हैं। Thank you दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।